हलो फ्रेंट वेलकम टू नॉलिज शावर आज की इस वीडियो में हम डिसकर्स करेंगे बी बी ए एंटरेंस एक्जाम के बारे में और डेली उन्वोसिटी में बी बी ए में कैसे एड्मिशन ले उसके बारे में मैं पूरी गाइडन्स इस वीडियो में आपको देने वाला हू इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए इसे एंड तक देखिए हाई आई शेवंपांडे अंडर्सकॉश पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं चलिए बिना किसी डेले के वीडियो को स्कूर्स के बारे में मैं इस वीडि स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में मैं क्या-क्या डिस्कॉस करने वाला हूँ पहले वह मैं आपको बता देता हूं अब आउट द कोर्स मैं कोर्स के बारे मैं आपको बता हूंगा इंपॉर्टेंट डेट्स बताएंगे आपको पैटन इंड मोड ऑफ एग्जामिनेशन ए कोर्स है इन बिजनस मैनेजमेंट एंड यह एक आइडल कोर्स है स्टूडेंट के लिए जो मैंजेरियल रोल एंड लीडर्शिप पोजिशन चाहते हैं इन फ्यूचर इसके साथ साथ अगर मैं इंपॉर्टेंट डेट्स एंड इवन की बात करूं सो मई में इसके एप्लिक इसके साथ हरे क्वेशन के लिए आपको चार नंबर मिलेंगे अगर आपने सही किया है और माइनस वन आपका होगा अगर आपने कोई गलत किया है इसके साथ साथ MCQ टाइप का पुदाए ही पेपर होता है अब BBA क्रिज्टे की साइन्स कॉमेर्स चाहिए का स्टूडेंट का सरफ और में कम्सेकम 50 पर्संट मार्क हो हमे चाहिए duration and fees कि अगर मैं बात करूं कोर्स के तो तीन साल लंबा कोर्स है एंड इसकी फीज जो है यह साथ हजार से ले के एक लाख रुपे अप्रॉक्सिमेटली जा सकती है और यह डिपेंड करता है कॉलेज के उपर कि आप कौन से कॉलेज में अड्मीशन ले रहे हैं और आपको कौन से कॉलेज में अड्मीशन मिल रहा है अब अगर मैं सिलिबस की बात करूं सो क्वांटिटेटिव एप्टिटीट यूट इस मिटमेटिक्स लॉजिकल रीजिनिंग इंग्लिश बिजनेस एंड जनल अवेर्नेस यह आपका सिलिबस है और इसी से आपका पेपर बनता है स्कोप की अगर मैं बात करूं सो आफ्टर बीबी एक ओर्स बहुत सारी जॉब अपर्चिनिटीज आपको मिल जाती है इन वेरियस मंटी नेशनल कंपनीज में आपको प्लेस्मेंट मिल जाती है इसके साथ साथ गॉर्मेंट औ आपको आफर होती है स्कोप की अगर मैं बात करूं सो आपको सेल एंड मार्केटिंग डिपार्टमेंट में कंपनीज लेती है ऐसा मैनेजमेंट ट्रेनी इसके साथ साथ बीबी ए ग्रेजुएट्स जो होते हैं वह अपना खुद का बिजनस भी ज्यादा तर स्टार्ट कर देते हैं क्योंकि उनकी entrepreneurship skills जो होती है वह बहुत जादा develop हो जाती है इस course के बाद and आप higher studies के लिए भारत या भारत से बाहर भी जा सकते हैं अब courses after BBA BBA के बाद आप और क्या कर सकते हैं देखिए BBA के बाद MBA कर सकते हैं MBA बहुत ही बड़ा course है master of business administration PGDM that is post graduate diploma in management and MMS that is master's in management studies so आप इन courses को भी कर सकते हैं after BBA अब Delhi University के कौन कौन से colleges हैं जो BBA provide करते हैं देखिए गालगी college, शहीत सुखदेव college, लक्षमी बाई college, college of vocational studies, महराजा अगरसेन college, श्री गुरुनानक देव खालसा college, शिवाजी college, SGGS college of commerce, केशव महाविद्याले और दीन द्यालुपाद्या college, यह कुछ colleges हैं Delhi University में जो BBA offer करते हैं और इसमें admission जो आपका होगा, वो जैट के तुरू होगा, so friends that's all for today, I hope आपके sideouts clear होगे होगे, thank you for watching the video, please like it, subscribe it and share जरूर करें, thank you so much.